FARAAR Hindi movie समीक्षा। FARAAR 1975 की हिंदी CRIME film drama है। film Alankar Chitra द्वारा निर्मित और Shanker Mukherjee द्वारा निर्देशित है। film में Amitabh Bachchan, Sharmila Tagore, Sanjeev Kumar और Sulochana हैं। संगीत Kalyanji Anandji का है। यह film एक मध्यम वर्गीय व्यक्ति राजेश के इर्द गिर्द आधारित है, जिसका किरदार Amitabh Bachchan ने अपनी बहन के साथ रहते हुए निभाया है। वह एक युवा महिला से प्यार करता है और अपनी बहन की देखभाल के लिए एक संभावित पति मिलने के बाद वह उससे शादी करने का इरादा रखता है। हालांकि एक दिन बहन के साथ बलात्कार किया जाता है और उसकी हत्या कर दी जाती है और पुलिस कोई सुराग नहीं ढूंढ पाती है और हत्यारों को ढूंढने और उसकी मौत का बदला लेने की जिम्मेदारी राजेश पर छोड़ दी जाती है। वह हत्यारे का पता लगाता है और उसे मार डालता है और इसलिए अब वह खुद पुलिस से भाग रहा है। राजेश एक बच्चे को बंधक बनाकर उसका अपहरण कर लेता है और एक घर में शरण लेता है, लेकिन बाद में उसे पता चलता है कि बच्चा उसकी पूर्व प्रेमिका का बेटा है, जिसकी अब एक पुलिस इंस्पेक्टर गई है। राजेश परेशान है, चाहे बच्चे को छोड़ दे या भागने के लिए उसका इस्तेमाल करे। वह बच्चे का इस्तेमाल करता है और उनके घर पर हमला करता है, लेकिन जल्द ही उसे बच्चे के प्रति स्नेह मिल जाता है। हालांकि इंस्पेक्टर संजय, राजेश की पूर्व प्रेमिका आशा, जो अब माला है, हमेशा उसे पुलिस के सामने गिरफ्तार करने की कोशिश कर रही है और यहां तक कि राजेश से खुद को पुलिस को सौंपने का अनुरोध भी करती है, ताकि अगर वह वास्तव में दोषी नहीं है तो अदालत में वह निर्दोष साबित हो जाए। लेकिन कानून पर से भरोसा खो चुके राजेश ने खुद को पुलिस के हवाले करने से इनकार कर दिया। गिरफ्तार करने की कई कोशिशों के बावजूद संजय असफल रहे। जब एक दिन संजय उसे पीटता है और उसे पकड़ने की कोशिश करता है तो माला हस्तक्षेप करती है और इस तरह संजय को माला पर शक होने लगता है और जल्द ही उसे राजेश और माला के रिश्ते के बारे में पता चलता है, जिसने अपना नाम आशा से बदलकर माला रख लिया है ताकि किसी को भी उस पर शक न हो। संजय उसे गालियां देने लगता है और इसी बीच बच्चा गुम हो जाता है। राजेश, जो दूसरे आश्रय के लिए घर से भाग गया है, को बच्चा मिल गया, लेकिन जल्द ही एक दुर्घटना घट जाती है।
राजेश, जिसका रक्त समूह बच्चे के समान है, रक्तदान करता है और संजय को संदेश देकर जाता है कि माला पर संदेह न करें, क्योंकि उसने जो किया वह केवल अपने बच्चे को बचाने के लिए था। इस पर संजय को राजेश पर दया आती है और वह अपनी ताकत से उसे रोकने की कोशिश करता है। वह राजेश को अपने ठिकाने से बाहर आने के लिए कहता है, लेकिन राजेश मना कर देता है। फिर वह माला को उसे लाने का आदेश देता है। लेकिन राजेश ने कहा कि अब उसका उससे कोई रिश्ता नहीं है। लेकिन अचानक माला गिर जाती है। राजेश चिल्लाता हुआ अपने ठिकाने से बाहर आता है और दो पुलिस अधिकारियों ने उसकी छाती पर गोली मार दी। मरता हुआ राजेश संजय की गोद में गिर जाता है और उसके लिए शोक न करने के लिए कहता है, क्योंकि उसने अपने बदला लेने के लिए पीड़ित अन्य मनुष्यों के लिए बेहतर जीवन सुनिश्चित करने के लिए अपना जीवन बलिदान कर दिया। film राजेश के चारों ओर खड़े सभी लोगों के साथ समाप्त होती है।